आपने भूत, प्रेत और ब्रह्म राक्षस बोला, इनमें कोई डिफरेंस होता है?
हाँ जी, इनमें भी डिफरेंस होता है। जैसे ब्रह्म राक्षस जो है वो भूत की सबसे बड़ी कैटेगरी है, मतलब पावरफुल भूत।
पावरफुल भूत। <laughs>
<laughs> वहाँ आप लाख कोशिश करोगे, जैसे सौ बार पिंडदान किया तो भी उसका उद्धार नहीं हुआ। तो मैं एग्जैक्ट तो आ, क्या क्या डिफरेंस है वो इतना तो मैं नहीं डिटेल में जानती, लेकिन मुझे ये पता है कि तीनों में डिफरेंस होता है, डिपेंड्स उनके कार्मिक अकाउंट के अनुसार।
ओके। ओके।
जैसा उनका कर्म होता है उस कैटेगरी के उनको अलग, जैसे देवताओं में अलग कैटेगरीज है, एक नॉर्मल देवता होते हैं, एक थोड़ी हायर अथॉरिटीज़ होती है, तो ठीक वैसे ही भूत प्रेत में भी सारी अथॉरिटीज़ होती है।
हम्म। ऐसा कुछ होता है कि जो ज्ञानी पुरुष होता है वो उसकी डेथ होने के बाद वो ब्रह्म राक्षस बनता है?
ज्ञानी पुरुष, देखिए अपराध जीवन में कोई हो गया हो, कि कई बार ऐसा होता है कि हम जीवन में बहुत अच्छे कर्म करते हैं लेकिन कोई अपराध ऐसा हो गया, जैसे कृष्ण कथा में जितने भी दैत्य आए जिन्होंने कृष्ण को मारने आए, आप सबने उन लीलाओं में देखा होगा, तृणाव्रत आया, यमलार्जुन आए, ये सब पूर्व जन्म के कोई देवता था, कोई ऋषि था, कंस हुआ, रावण हुआ, ये सब भगवान के पहले पार्षद थे जय विजय, फिर ये बने।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो ऐसा कभी होता है कि कोई ज्ञानी भी हो लेकिन कोई अपराध हो गया तो वो दैत्य प्रवृत्ति में जन्म ले लेता है, उसका जन्म उस तरीके से हो जाता है, लेकिन वो फिर शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। एक तो होता है कि लंबे समय के लिए भूत बन गया, एक ये कि जितना उसने गलत कर्म किया उतनी देर के लिए उसको भूत योनि प्रेत योनि मिली और फिर उसका उद्धार होता है। भक्तमाल में एक कथा आती है गोस्वामी तुलसीदास जी की। तुलसीदास जी आ, काशी रहते थे, तो वो गंगा पार करके जाते थे अपना डेली का जो सुबह सुबह का संध्या वंदन होता है। तो जब वो जाते थे तो वो एक पात्र में पानी लेके जाते थे, तो जो पानी बच जाता था उसको एक पत्थर पे डाल देते थे, डेली का उनका नियम था। तो एक दिन जब पत्थर पे उन्होंने डाला तो पत्थर से एक प्रेत प्रकट हो गया। उसने कहा कि मुझसे एक अपराध हुआ था और मैं चाह रहा था कि कोई सच्चा संत मुझे छू दे और मेरा उद्धार हो जाए। तो तुलसीदास जी ने उसको छुआ, इसलिए उसका उद्धार हो गया और वो प्रेत योनि से मुक्त हो गया। तो फिर उसने कहा कि तुमको क्या चाहिए? तुलसी बाबा से पूछा कि मैं प्रेत योनि से मुक्त हो गया, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो भगवान का भक्त भगवान के अलावा कुछ नहीं मांगता, वो बोलता राम जी के दर्शन करा दो। तो प्रेत बोला कि अगर ये अथॉरिटी मेरे हाथ में होती तो मैं भूत थोड़ी होता, मैं भी कब का दर्शन कर चुका होता। पर हाँ, एक काम कर सकता हूँ, उनका एक भक्त है हनुमान, वो इस समय कहाँ है वो बता सकता हूँ।
हम्म हम्म।
वो आप कथा करते हो रोज, घाट पर, हनुमान जी वहाँ आते हैं कथा सुनने और कोड़ी बन के आते हैं और सबसे पीछे बैठ के कथा सुनते हैं। तो वही हनुमान जी कोई नहीं पहचानता, आप जाके दर्शन कर लेना। तो तुलसी बाबा गए, उन्होंने हनुमान जी को पहचाना, उनको छुआ, स्पर्श किया। तो कहने का मतलब है कि प्रेतात्मा कुछ ऐसी होती हैं जो शॉर्ट पीरियड के लिए आती हैं, लेकिन जब कोई महापुरुष उन्हें छू देता है या उनके एनवायरनमेंट में वो आ जाते हैं तो उनका उद्धार हो जाता है।